लोकसबा चुनावों की तारीक का एलान होने से पहले नेताओं की बोल बेगड़ने लगे हैं गठबंदन की सांसदों ने भारत राष्ट पर सवाल खड़े की हैं सनातन धर्म पर भी हमला बोला गया है भाजपा राष्ट महामंत्री ने कॉंग्रेस और गठबंदन को आड़ करते हुए भाजपा के राष्ट महामंत्री तरण शुग ने गठबंदन पर हमला बोला सबसे पहले रडार पर आए सपा मुखिया पूर मुख्यमंत्री अकलेश यादव इसके बाद निसाने परती कांग्रेस और दच्छन के एकसांसद अकलेश यादव जी अपने गरीब चुका है अकलेश यादव जी की जो सोच है अब यूपी उस पर कहीं भी खड़ा नहीं होता है यूपी उनको वीचे छोड़ कर बहुत आगे बढ़ चुका उनकी खटास पैदा करनी वाली जहर गोलने वाली अब सोच चलने वाली नहीं है अकलेश यादव जी कभी कॉंग पेरिलाल का हसीन सपना पूरा नहीं है। पूरे देश से माफी मांगनी चाहिए। और ये गटनाई बार बार हो रही है। इसका जिकर है और हमारे डियने में हमारे डियने के कन कन में भारत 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 इता विराजमान है। ये सियासत है नेताओं के बोल बिगड़ते हैं। जब नेताओं के बोल बिगड़ते हैं तो जब आप भी मिलता है। भारत इता पार्टी हमलावर नजर आ रही है। एक एक कर गटबंदन के नेता भारत इता पार्टी के हाथ में मुद्दा देते जा रहे हैं। ऐसे में नेताओं को अपने बोल पर ध्यान नखना होगा अनिता भारत इता पार्टी ऐसे बोल को लपक लेती है। जब भी चुनाब आते हैं नेताओं के बोल बिगड़ना सुरू हो जाते हैं। गड़बंदन के सांसत के द्वारा राष्ट पर सवाल खड़ा किया गया है। इसके अलावा सनातन धरम पर भी हमला बोला गया है। यही वज़े हैं कि भाजपा पूरी टाकत के साथ हमला बर हो गई है। भाजपा के राष्टिय महमंतरी तरण सुक कहते हैं कॉंग्रेस घड़बंदन के लोग हमेशा देश का अपमान करते हैं, धरम का अपमान करते हैं। राष्ट से माफी मांग रहे हैं। चुनावों की तारिक का एलान होने बाला है, अभी नेताओं के बोल और बिगड़ेंगे, जिस पर स्यासत और गरमाईगी। जनता नेताओं के बोल पर अक्सर ध्यान देती है। अपने साथी अगदुबे के साथ राकेश खनोजिया, सीन्यूस, आगरा। आगरा के सरवादिक लोगप्रे चैनल सीन्यूस के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ बैल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।